कि नमस्ते दोस्तों मैया नांदी श्वागत है आप सभी लोग का हमारे चैनल हेल्ख बेबी केर में आज हम जो वीडियो आपको बताने चाहरे हैं दोस्तों इमाहिलाएं और पूरुष दोनों के लिए हैं कि कमी है तो नहीं बहुत सारी परसानिया होती है जैसे कि अनिद्रा ठकान, कमजोरी, चक्कर, भूग की कमी, मिचली होना, उल्टी होना, जोडों में दर्द, घुटनों में दर्द, कमर में दर्द, यहां तक कि बार बार यूरीन जाना, पेशाप में जलन होना, अगर आप ऐसी समस्या से परसान हैं दोस्तों तो यह वीडियो जरूर देखें आप लोग के लिए बहुत ही फैदेमन, बहुत ही जवदस्त, आज हमने उसका ऐसा लेकर आएं कि यह सभी के लिए बहुत ही कारगरे, शुबह के नाश्ते में अगर इस चीच को लेते हैं तो फिर आपको सारी परसानी धूरू जाएगी आपकी ताकत बढ़ जाएगी आप से जुड़ी कोई भी परसानी दोस्तों तो यह हैं उपाए नलों के लिए दोस्तों बस इसे अब आप शए तरीके से लेना सुड़ू कर दू ढागरा है तो सोश्तों आपको कहरना क्या है, मुठी से एक मुठी हुआइड वालाचना ले ले एक मुठी खड़ी उबरत ले 10-15 काजू ले ले, 10-15 बदाम ले ले, 5-6 छुहाडा ले ले, इन सब को रात में अच्छे से धो कर पानी में भीगा दें, फिर रात भर पानी में जो भीगा रहेगा, सुबा इसी को आप खा के नास्ता करें, इसी सब चीजों को खाने के बाद उसके उपर से एक धोका गुड खालें, अगर आप पानी पीना साते हैं, तो जो भीगा के रखे थे जिस पानी में उसी पानी को थोड़ा सा पी ले, इसे खाने के बाद आप एक गिलस गरम दूद ले, उसमें आधा चमस छोटी इलाइची का पौडर डाले, और आधा चमस देशी घी डाले, और अच्छे से मिक्स कर ले, अगर आपको मीठा सही तो उसमें हलका सा मिश्री या हलका सा सहे, डाल कर मीठा स्वाध होने के लिए, डाल कर मिक्स कर ले, मिक्स करने के बाद आप उस भूद को पी जाए, एक महीने के अंदर ही देखी, आपको पंदर से एक हफते के अंदर आपको इसका फायदा देखने को मिलेगा आप देखेंगे कि आपके सरीर में एनर्जी मिल रही है आपके सरीर में खून की कमी है या फिर अनिद्रा है ठकान जो बार-बार जोड़ों में दर्द होता है उससे सारी परसानी दूर हो जाएगी आपको खुद अपनी आपने एक रिलाक्स दियर करें हमेरे कमेंट में लिकर बताना बिल्कुल ना भूले कि यह उपाय आपको कैसा लगा अगर ऐसी रिलेट्व अगर आप कोई भी और वीडियो चाहिए तो हमें कमेंट में लिकर जरूर बताएं हम आपके मान पसंद वीडियो जरूर बनाएंगे तो चली आज के ल लगा और नए वीडियो के साथ तत्त के लिए स्वास्त रहें मचत रहें धन्यवाद